वेल, बच्चों फाइनली एनटीए ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे जो फाइनल जो कट ऑफ है वो पब्लिश कर दी है और इस बारी आपको ऑल इंडिया रैंक 2 3 4 5 6 7 बिल्कुल देखने को नहीं मिल रहा है। ऑल इंडिया रैंक 1 के बाद सीधा आपको ऑल इंडिया रैंक जो है 68 देखने को मिल रहा है। इन्होंने अपने इस ऑफिशियल नोटिस में बताया गया है। अब इस वीडियो के तहत यहाँ पे जो कट ऑफ इन्होंने बताया यही तुम्हारा फाइनल कट ऑफ मान के चला जाएगा फॉर एडमिशन पर्पस। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर से देखना। यार बहुत से लोग जो कट ऑफ बता रहे हैं ना वो अपने अजम्पशन पे बता रहे हैं, बट एनटीए जो बता रही है वो यही आपका जो आगे एनएमसी भी फॉलो करने वाली है और जितनी भी गवर्निंग बॉडीज है वो इसी डेटा को आपको फॉलो करने वाली है। So without wasting any further time आइए हम लोग हमारे इस वीडियो को बच्चों शुरू करते हैं। यार सबसे पहली बात, उन्होंने अपनी नोटिस में ना कुछ अहम बातें की गई हैं जिसके बारे में बता रहे हैं। वो ये बता रहे हैं पिछले 19 से आपका 24 का रिकॉर्ड बता रहे हैं। बता रहे हैं कि 19 में 15 लाख बच्चे ने एग्जाम दिया था, मतलब जिन्होंने रजिस्टर किया था, और 20 में आपके पास वही 16 लाख हो गए थे, और 21 में आपके पास 16, 22 में आपका 18 लाख हो गया था, और ये आपके पास 23 में 20 लाख थे। लेकिन इस साल ही आपके 24 लाख बच्चों ने फॉर्म भरा था और 23 लाख से भी ज्यादा बच्चों ने अपीयर किया था। कितना? 23 लाख से भी ज्यादा बच्चों ने इस बारी नीट 24 का आपका एग्जामिनेशन दिया था। इन्होंने सबसे पहली बात यहाँ पे ये बताई है जी। फिर बाद में उन्होंने इसमें यहाँ पे ये बताया हुआ है कैटेगरी वाइज अगर तुम देखोगे तो प्रीवियस ईयर के रिस्पेक्ट में आपकी बारी 16.85% ज्यादा बच्चे यहाँ पर अपीयर हुए हैं। तुम ये मान के चल सकते हो कि अगले साल ये आंकड़ा जो है ना वो 25% या 30% हो जाएगा, मतलब मोटा मोटी 27 लाख से 28 लाख बच्चे जो हैं वो आपके एग्जामिनेशन दे सकते हैं जी। ये जानना बहुत जरूरी है जो भी 25 की तैयारी कर रहा है, ये तुमको बताएगा कि तुम्हारे मेडिकल सीट उतने स्पीड से तो नहीं बढ़ रहे, तुम्हारा मिनिमम मार्क्स तुमको कितना करना पड़ेगा कि तुम सेफ रहोगे। ये हो गया। और यहाँ पे मेल फीमेल के बारे में बताया जिसका अपने को बिल्कुल भी मतलब नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है ना वो हमारे लिए ये वाला पॉइंट है, ठीक है। कैटेगरी वाइज आपको बताया गया है। यहाँ पे नीट 23 का आपका रेफरेंस दिया गया बच्चों, और यहाँ पे नीट 24 का रेफरेंस दिया गया है। यहाँ पे एक होता है कट ऑफ और एक होता है क्वालिफाइंग मार्क्स। क्वालिफाइंग मार्क्स क्या होता है? वो मार्क्स जिसके बाद बच्चे को क्या होगा, बच्चों बच्चों को आपका काउंसलिंग में बच्चे बैठ सकते हैं। अगर एमबीबीएस नहीं मिले तो बीएमएस, बीएचएमएस, बीएससी नर्सिंग ले लें। लेकिन अब देखोगे तुम अगर तो नीट 23 में जो आपका क्वालिफाइंग स्कोर था वो कितना था? वो आपका 137 मार्क्स था। कितना? कि अगर आपके 137 मार्क्स अगर आप जनरल कैटेगरी से अगर 137 आ रहा है तो भैया आप काउंसलिंग में बैठ के कोई भी प्राइवेट सीट भी मिले तुम ले सकते हो। और आपके सारे क्या कहते हैं ओबीसी, एससी और एसटी में तुम्हारे पास कितने थे? 107 मार्क्स थे, और 121 जो थे तुम्हारे पास ईडब्ल्यूएस एंड फिजिकल आपके हैंडीकैप में थे। लेकिन अब यही चीजें है ना आपकी यहाँ पे बदल चुकी है। 24 में अगर तुम देखोगे तो जनरल वालों के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो 164 कर दिया गया है, और सारे कैटेगरी के लिए 129 आपका क्वालिफाइंग मार्क्स है। मतलब अगर इतने मार्क्स नहीं है नीट 24 में, भैया काउंसलिंग में मत बैठना, पैसे वेस्ट हो जाएगा। और अगर कोई तुमको ये कह रहा है कि भाई ठीक है अगर तूने नीट में से बैठा है ना, मैं तेरे को होम्योपैथी में एडमिशन दिलवा दूंगा, आयुर्वेदा में मत लेना, बिकॉज बाद में तुम्हारा एडमिशन वो कैंसिल हो जाएगा जी। बहुत सारे स्टेट में ये फ्रॉड चलता है। अगर ये स्कोर नहीं है तुम सीधा ड्रॉप ले सकते हो।
164 के नीचे है तो भैया तुम सीधा ड्रॉप ले सकते हो, तुम अपना स्ट्रीम में अगर तुमको चेंज करना है तुम कर सकते हो जी। ये क्वालिफाइंग मार्क्स इस बार का बोला गया है बच्चों, ठीक है। और यहाँ पे टोटल कितने कैंडिडेट्स जिन्होंने क्वालिफाई किया बच्चों हमारे पास, ओके ग्यारह लाख पैंसठ हजार के करीब करीब, मतलब तेरह लाख तेईस में से तेईस लाख में से तेरह लाख बच्चों ने यहाँ पे एग्जामिनेशन आपका क्वालिफाई कर लिया है बच्चों। यार एक ये बात हो गई जी। स्टेट वाइज अगर हम देखेंगे तो महाराष्ट्र में यहाँ पे सबसे ज्यादा बच्चे बैठे हैं, okay two lakh eighty two thousand आपके बच्चे आपके महाराष्ट्र से बैठे हुए हैं जी। मध्य प्रदेश, बिहार, यूपी, यहाँ से भी आपके बहुत सारे बच्चे आपके बैठे हुए हैं जी। अब यहाँ पे मेन माजरा आपका खत्म शुरू होता है आपके पास, ओके टॉप हंड्रेड कैंडिडेट्स का जो लिस्ट है जो आपकी एनटीए ने रिलीज की है वो क्या बताइए। अगर आप बड़े गौर से देखेंगे तो यहाँ पे ना नीट का रैंक दिया गया है। अगर आप बड़े गौर से देखेंगे ना नीट का रैंक दिया गया है, ठीक है, मतलब जिसका ऑल इंडिया रैंक वन अगर आ रहा है इसका मतलब क्या, 720 मार्क्स होगा उसका, 720 मार्क्स होगा ऑल इंडिया रैंक वन का। अगर तुम देखोगे तो पहला पेपर पे सब जगह आपको अगर तुम देखोगे तो one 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 दिख रहा है, ठीक है। इसके बाद अगर तुम आगे बढ़ोगे अगले आ, हमारे 53 तक यहाँ पे one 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 दिख रहा है। अगर आप यहाँ पे आते हैं इस, इस, इस लेवल पे अगर आप आते हैं तो 67, ओके 67 तक आपका ऑल इंडिया रैंक वन है, मतलब बताया गया इनका रैंक 67 सीरियल नंबर तक आपके सारे के सारे ऑल इंडिया रैंक वन है। और उसके बाद 68 जो है ना वो सीधा आपके पास 68 रैंक है। यहाँ पे ऑल इंडिया रैंक टू थ्री फोर तो बोला ही नहीं गया है, ठीक है। तो ये तुम्हारे पास कट ऑफ देखने को मिल रहा है। इसे 25 वालों को के लिए लर्निंग बहुत बड़ी क्या है बच्चों कि तुम कोई भी टॉपिक छोड़ नहीं सकते हो कि यार हम ये टॉपिक नहीं करके जाएंगे, तुम किसी टॉपिक को नहीं छोड़ सकते हो। अगर तुम्हारे जो भी टीचर ने नोट्स बनाया है वो तुमको प्रॉपरली फॉलो करना है। और नीट 25 वालों के लिए बिगेस्ट लर्निंग ये है भैया जितना हो सके अभी से प्रैक्टिस करो। अगर तू प्रैक्टिस नहीं कर रहा है भैया सिलेक्शन नहीं होगा 25 में, बिकॉज प्रैक्टिस करने से तुमको तुम्हारा वीक एरिया समझ में आता है बच्चों। तो ये तुम्हारे पास टॉप हंड्रेड का अगर तुम रिकॉर्ड देखोगे तो हंड्रेड का जो रिकॉर्ड है वो इस हिसाब से बनाया गया बच्चों आपके पास, ठीक है। तो 99.9 जो आपके 100, मतलब तुम देख रहे हो मार्क्स का इन्फ्लेशन किस तरीके से यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है बच्चों। एक बच्चा है 710, उसके स्कोर आया है आपके पास, रैंक आया है 519, मतलब यही दो साल पहले आपके टॉप 100 में थे ऐसे बच्चे, ओके। तो इस हिसाब से अगर अपन देखते हैं, इस हिसाब से देखते हैं तो जो आपका जनरलाइज कट ऑफ है, जो कट ऑफ है आपके पास, अगर मैं यहाँ पे बता दूं, अगर मैं आपका यहाँ पे कट ऑफ के बारे में अगर हम बात कर ले बच्चों, मैं एक अलग कलर ले लेता हूं। कट ऑफ के बारे में अगर हम बात करते हैं बच्चों, कट ऑफ के बारे में, तो फॉर जनरल भैया एज पर नाउ हमें ऐसा लग रहा है कि ये तुम्हारे पास 640 प्लस माइनस तुम्हारे पास 15 जाएगा, ये मतलब तुम समझ के चलो कि तुम्हारा 650 प्लस जो है ना अगर स्कोर है तो भैया ये ऑल इंडिया कोटा का तुम्हारे पास, मैं आपको एक जनरलाइज डेटा बता रहा हूँ on the given your parameter, ठीक है। आप इसको जाके आपके एनटीए की वेबसाइट से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो। यहाँ पे मेल फीमेल कैंडिडेट सब आप बता सकते हो। और यहाँ पे ना क्या हो गया कि इस बार कैटेगरी में भी कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ गया है बच्चों, ठीक है। अगर आपको इसके बाद भी अगर कुछ भी डाउट रहेगा do let us in the comment section, ठीक है, जिससे कि मैं आपको प्रॉपरली गाइड कर पाऊँ। ओके, निराश बिल्कुल नहीं हो रहा है जिसका भी 630 आ रहा है, 640 आ रहा है, तुमने अपना मेहनत पूरा किया ना, अब भगवान के ऊपर चीजों को छोड़ दो यार। अब एनएमसी तुम्हारी कितनी सीट्स बढ़ाती हैं उस पर भी डिपेंड करता है। अगर ज्यादा सीट्स अगर बढ़ रही हैं तो यहाँ पे 640, 630 वाले बच्चों को आराम से फर्स्ट राउंड में जो है बच्चों मेडिकल सीट्स मिल सकते हैं यार, ठीक है। तो ये तुम्हारे पास शॉकिंग जो पूरा रिजल्ट यहाँ पर आपका बन के आ रहा है और स्टेट वाइज भी यहाँ पे आपका जो पूरा टॉपर है उन्होंने बताया है जी। तो इसको आप गो थ्रू कर सकते हो। फिर बाद में एनटीए ने बताया है कि हमने कितने अच्छे अच्छे काम किए, हमने जैमर लगाया था, हमने ई के वाई सी करवाया, मतलब उन्होंने अपने काम गिनवाया, लेकिन पेपर लीक के बारे में कहीं पर भी उन्होंने बात नहीं किया यार, ठीक है। चलो यार कोई दिक्कत की बात नहीं है, बहुत जल्द तुम्हारी काउंसलिंग की जो प्रोसेस है वो भी शुरू हो जाएंगे जी। क्लियर है बच्चों? इसके बाद कुछ भी दिक्कत है do let us in the comment section. एक बात आपके लिए और बच्चों क्या है जी, ये तो आपको समझ में आ गया था जी क्वालिफाइंग मार्क्स को लेकर, ओके प्रीवियसली कैसे था। अब अगर तुम्हें 25 का प्रिपरेशन करना है बहुत प्रॉपरली, एक अच्छे टीचर के गाइडेंस में आके करो यार। मैं तुमको सीधा नहीं बोलूँगा कि तुम सीधा मेरा कोड ला के तुम अनअकैडमी प्लस पे आ जाओ, तुम ना मेरा जाके एनसीईआरटी निचोड़ का कोई भी लेक्चर उठा के देख लो और तुम देखो यार किस तरीके से बायोलॉजी को फील किया जाता है। और वहीं से पढ़ के ना बच्चों के 710 में सात सौ, 720 में 710 आए हैं, ठीक है। 705 के ऊपर हमारे पास 10 से भी अधिक बच्चे हैं जो कि मेरे प्योर पढ़ाए हुए बच्चे हैं, बाकायदा चैनल पर उनके इंटरव्यूज भी अवेलेबल है। आप जरूर से अनअकैडमी प्लस ले सकते हैं by using code anmol sharma biology live, anmol sharma live नहीं बायोलॉजी लाइव। आपको अनअकैडमी प्लस मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ 5499 रुपीज में, सिर्फ आपको इतने, इसमें इतने में मिल जाएगा, जहां पे कंप्लीट Team Spartans आपका, अ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का जो सिलेबस है बिफोर दिसंबर आपका कवर हम करवा देंगे बच्चों, इसकी अश्योरिटी मैं लेता हूं। एंड टाइमली कुछ भी आपका बदलाव होता है तो आपको as per the latest pattern ही आपको पढ़ाया जाएगा जी। अगर आपको ये पता करना है कि भैया कौन से रैंक आपको जो मार्क्स आया है उससे कौन सा कॉलेज आपको मिलेगा, तो we have launch the college predictor also. Description box में लिंक दिया गया बच्चों, जरूर से आप लोग जाइएगा और अपने मार्क्स डाल के, रैंक डाल के अपने कॉलेज का प्रेडिक्ट कर लो। एमबीबीएस और बीडीएस कॉलेज आपको बता दिया जाएगा। अगर आपके रैंक अगर अच्छे आ रहे हैं, अगर आप चाहते हो कि हमारे साथ सेलिब्रेट करना है, जरूर से आप लोग, अ, रैंकर्स रिवॉर्ड फॉर्म को फिलअप कर लीजिएगा, सो that कि मैं तुम्हारे साथ मिलकर तुम्हारी जर्नी को और भी ज़्यादा एंजॉयबल बनाए, ठीक है। I hope कि वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। मिलते हैं अगले Videos में, अभी के लिए बस नहीं। Thank you, जय हिंद, बाय बाय।